मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा है कि राज्य सरकार विद्युत उत्पादकों की सुविधा के लिए ओपन हाइड्रो पॉलिसी लाएगी। शिमला में कल इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर एसोसिएशन के साथ एक बैठक में उन्होंने सभी समस्याओं को दूर कर परियोजनाओं को हर संभव सहयोग का आश्वासन दिया। मुख्यमंत्री ने कहा कि यदि कोई ग्राम पंचायत तय समय में अनापत्ति प्रमाण पत्र नहीं देती है तो उसे स्वीकृत माना जाएगा। उन्होंने कहा कि जल विद्युत क्षेत्र पर्यटन के अलावा प्रदेश के राजस्व का मुख्य स्रोत है और अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए राज्य सरकार ने जल उपकर अधिनियम पारित किया है। सुखविंदर सिंह सुक्खू ने अधिनियम को लागू करने के लिए जल उपकर की मात्रा पर एसोसिएशन से प्रस्ताव मांगा और कहा कि सरकार उनके प्रस्ताव पर सहानुभूतिपूर्वक विचार करेगी। उन्होंने बताया कि राज्य सरकार इकतालीस विद्युत परियोजनाओं के लिए बिजली खरीद समझौते की तारीख की बजाय वाणिज्यिक संचालन की तारीख से बिजली दरों की गणना के लिए सकारात्मक दृष्टिकोण अपनाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सरकार प्रदेश विद्युत नियामक आयोग को वास्तविक आधार पर रॉयल्टी यानी 12, 18 और 30 फीसदी पर विचार करने के लिए परामर्श देगी। उन्होंने बताया कि सरकार सौर व पवन ऊर्जा के दोहन को प्राथमिकता दे रही है और इस वर्ष 500 मेगावाट सौर ऊर्जा के दोहन का लक्ष्य रखा गया है। इसके अलावा पवन ऊर्जा परियोजनाओं की स्थापना के लिए भी अध्ययन किया जा रहा है।